नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं पायल पवार और आप देख रहे हैं वोकल न्यूज शहडोल। लगातार बढ़ रहे सड़क हादसों को कम करने के लिए जिला कलेक्टर ने स्वयं की जांच पड़ताल। उमरिया में रोजाना तेजी से बढ़ रहे सड़क हादसों को लेकर प्रशासन ने एक बहुत ही ठोस कदम उठाने का फैसला किया है। सरकार से मिले निर्देश अनुसार इस बुधवार से जिला कलेक्टर संजीव श्रीवास्तव ने इन सड़क हादसों को कम करने के लिए एक जांच पड़ताल का अभियान चलाया है। उन्होंने ये जांच अभियान रैंडमली और इतनी अचानक शुरू किया कि कानों कान किसी को इस बारे में कोई खबर ही नहीं मिल सकी, जिससे ये अच्छी बात हुई कि कलेक्टर द्वारा वाहन चालक जो कि सुरक्षा नियमों का पालन नहीं कर रहे थे, उनकी अच्छी खबर ली गई। साथ ही उन पर पुलिस द्वारा सख्त कार्यवाही भी की गई। कलेक्टर द्वारा इस अभियान की शुरुआत चंदिया से हुई, जहां वे रात को 12 बजे तक पहुंचे। यहां उन्होंने आधा दर्जन से अधिक बसों व वाहनों की जांच की। इसी दौरान उन्होंने बिलासपुर से बनारस जा रही एक बस को रोका और जब उसकी जांच के लिए वे उसके अंदर घुसे तो उन्होंने देखा कि 35 सीटर बस में करीब 80 यात्री सफर कर रहे थे। ये देखकर कलेक्टर संजीव श्रीवास्तव ने बेहद नाराजगी जताई और बस को सीधा पुलिस थाने में खड़ा कर दिया। बस में उसकी कैपेसिटी से दो गुना ज्यादा यात्री भरे गए थे। साथ ही बस में दो दरवाजों की बजाय एक ही दरवाजा पाया गया, जिस पर तुरंत ही पुलिस द्वारा कार्यवाही शुरू की गई और बस को जब्त कर लिया गया। इसके अलावा वहां से गुजरते एक अवैध रेत हाईवा को भी जब्त कर आगे पुलिस कस्टडी में भेजा गया। इसी तरह से और भी कई चार पहिया वाहनों व ट्रकों की जांच की गई और उन पर नियम अनुसार रिकॉर्ड देखकर कार्यवाही शुरू की गई। अभियान द्वारा जारी ये जांच पड़ताल रात 12 बजे से रात 1:30 बजे तक चली। इसमें मुख्य रूप से बस नंबर यूपी बहत्तर एटी निन्यानवे तैतीस और प्रयागराज जाते समय बस ड्राइवर से रिकॉर्ड तलाश किए गए। जिला कलेक्टर द्वारा अचानक शुरू की गई इस जांच पड़ताल का बहुत लाभ मिला। कई सड़क हादसों से बचा जा सका व कई वाहन चालक द्वारा सुरक्षा नियमों का पालन न करने पर उन पर सख्त कार्यवाही भी की गई। इससे इन सभी वाहन चालकों को एक सबक मिलेगा और वह भविष्य में कभी भी नियमों का निरादर नहीं कर सकेंगे। आशा है कि इस अभियान के बाद अब सड़क हादसों को कम किया जा सकेगा। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमें फॉलो और लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।